हेलो फ्रेंड्स एस्टोन और टेबल बाइसवाती में अब सब कस्ट आ गयत हैं जैसा कि थमनेल देखके आप जान गया होंगे कि आज हम बना रहे हैं होली के लिए और गैनिक गुलाल घर पे एक बात बताओं ये तो बहुत कम पैसे में बनेंगे और साथ में अपनी किचन के इंग्रीडन्ट से ही बहुत जल्दी तैयार हो जाएंगे तो आज हम बनाएंगे अपने बड़े बच्चों सब के लिए सेफ और गैनिक गुलाल तो देखते हैं ये और गैनिक गुलाल कैसे बनेंगे लीजिए दो बोल दो बोल में दो दो चमच कॉनफोर एड़ करिए मैं अच्छे से मिक्स करेंगे लिक्विड फॉर्म में मैंने कलर भी खाने वाला इस्तमाल किया है एसेंस भी मैंने खाने वाला इस्तमाल किया है जिससे केक बनता है वही वाला इसी तरीके से हरे वाले में भी हम थोड़ा सा पानी एड़ करके मिक्स करेंगे लिक्विड फॉर् इसलिए बताया अगर आपके पास ना हो तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं तो मैंने दो चम्मश कॉन्फोर में एक चोटा चम्मश टैलकम पॉडर रैट किया था इस लिक्विट फॉर्म में जो हमने गुलाल तयार किया इसको एक प्लेड में फैला दीजिए और इसको हम अच्छ पर साइट पे रड़ दीजिए और आराम से 5-6 घंटे में सूख जाएगा इसी तरीके से मगर अच्छे से फैला जरूर दीजिएगा प्लेड पे 6 घंटे बाद मैंने देखा तो यह सूख गया था स्पून की साहता से इसे प्लेड से अलग कर लिजिए और चम्मश की पीछ जाए अब हैं इसक pills लेए वाल टैक्शा में करने तरह सकत Cornell मैं मिक इन भार पीसनहीं। मिकष़् कर दबद कर दो कि लीजिए गीली मैं देखिए झाल सबस्प्लीब नषा तैयार हो चुका है आपके घर में बहुत कम पैसे में बहुत चंद पैसों में और गैनिक गुलाल तैया रहे हैं मुझे जरूर कमेंट बॉक्स पज़िए गांक फॉर वा वाचिंग अगर वीडियो पसंद आया तो संस्क्राइब करना मत भूलिए गां बाई ठैंक यू